हलो फ्रेंड्स वेलकम टू एबी वीडियो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी सूप बनाने की रेसिपी लेके आए हूँ आज हम बनाएंगे लेमन और कोरियंडर सूप जोकि रेस्टॉराँ में मिलता है बहुत ही यमी सा तो स्टार्ट करेंगे रेसिपी ब मेरे पास लसुन है लसुन और अध्रक यानी जींजर की क्वांटिटी हम बहुत जादा नहीं रखेंगे हल्का सा फ्लेवर देने के लिए दो तीन कल्यां ही मैंने कट करीं है अध्रक भी साथ ही में डाव लिया यह भी एक छोटा सा तुकडा है और यह है हरी मिर्ची छोट जादा बिल्कुल बारीग चॉप करके कट किया हुआ मैं यह भी एड़ कर दिया थोड़ी सी छोटी-छोटी कैवेड करती है यह बिंच है छोटी-छोटी करती हुई यह है मश्रूम बिल्कुल छोटा बारीग कर दिया हुआ दो छोटे मश्रूम की पिसीज है और यह पता इस सब चीज़ों को एड़ करके सब्जियां आप अपनी लाइकिन के ही साथ से कुछ भी और डाल करते हैं सब्जियों को एक दो मिनट कुप किया हाई प्लेम पर अब ये दो गिलास इसमें मैं पानी आड़ कर दूँगी और इसको अच्छा वाइल आने तक हम पकने देंगे धक देंगे वाइल आना शुरू हो गया एक मैं आपको इसका सीकेट पताती हूँ बहुत अच्छा फ्लेवर लाने के लिए ये दिखिए स्टेंप्स हैं ये धनिया की इनको मैंने फैंका नहीं ये इसमें डाल देंगे तो बहुत ही बड़िया फ्लेवर आएगा और इसमें डालेंगे हम नमक आदा चोटा चमच बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा इसको बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं और ये है काली मिर्च यानि ब्लैक पैपर ये है लेमन पूरे एक टाल देंगे ये है मेरे पास कॉन फ्लोर दो चोटे चमच इसमें मैंने पानी डालकर इस तरह से इसका घोल बनाया है फ्रेंट्स घर में बना रहे हैं हेल्दी वे में पीना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से भी पी सकते हैं बट ये है कि अगर हम बिना कॉन फ्लोर डाले इसको पीएंगे तो जो वेजेटेबल्स हैं वो नीचे बैट सी जाएंगी तो वो इतना अच्छा नहीं लगता देखने में भी तो ये अगर हम कॉन फ्लोर थोड़ा सा डाल देंगे तो ये जो वेजेटेबल्स हैं बहुत अ जटपट से हमारा लेमन कोरियांडर सू बनकर बिल्कुल रेडी है